Hello BSc second year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। My name is Ashish Giri. आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc second year botany के 3rd semester में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है flowering plant identification and aesthetic characteristics. Student, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से playlist मिल जाएगा। आज की इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे एक most important family, family Solanaceae. Exam paper में कई बार लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया है इसके बारे में। अगर आपसे एग्जाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाए साढ़े सात नंबर या दस नंबर में, तो आपको कितने पॉइंट मेंशन करने हैं, कौन-कौन सा डायग्राम है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो सब मैं इस वीडियो के अंदर आपको उसकी जानकारी दूंगा। इससे पहले वाली वीडियोस के अंदर मैं कई सारी फैमिलीज भी कवर कर चुका हूँ, तो अगर आपको और भी फैमिलीज़ को कवर करना है तो आप लोग चैनल के अंदर जाकर कवर कर सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए सिस्टमेटिक पोजीशन। यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। यदि आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो नया सिलेबस लॉन्च हुआ है बीएससी का, अगर आप लोग उसके अकॉर्डिंग पढ़ना चाहते हैं तो भी आप लोग इस चैनल से जुड़ सकते हैं। हेडिंग डाल लीजिए क्लासिफिकेशन family Solanaceae, इसे हम धतूरा फैमिली के नाम से भी जानते हैं या potato family के नाम से भी जानते हैं। family Solanaceae को डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा गया है, क्लास डाइकोटिलिडन्स के अंदर रखा गया है, सब क्लास गैमोपेटेली के अंदर रखा गया है, सीरीज बाइकार्पिलेटी के अंदर रखा गया है, ऑर्डर पोलीमोनियल्स के अंदर रखा गया है। क्वेश्चन ये आता है कि डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर इसे क्यों रखा गया है? क्योंकि ये अपनी लाइफ साइकिल के ड्यूरिंग फ्लावर को प्रोड्यूस करते हैं और ये सीडेड प्लांट है, इसीलिए इसे डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा गया है। क्लास डाइकोटिलिडन्स के अंदर क्यों रखा गया है? क्योंकि इसके एम्ब्रियो में दो कोटिलिडन्स बनते हैं। अगर आप लोग इनके रूट को देखेंगे तो टैप रूट सिस्टम पाया जाता है। फ्लावर अगर आप लोग इनके देखेंगे तो जनरली पेंटामेरस या टेट्रामेरस होते हैं। अगर आप लोग इनकी लीफ में वेनेशन देखेंगे, यानी पत्तियों के अंदर जो वेन्स होती हैं, अगर आप लोग उसको ध्यान से देखेंगे तो रेटिकुलेट वेनेशन देखने को मिलेगा, राइट। यानी कि लीफ में जो मिड रिब होती है उसमें वेन्स का जो अरेंजमेंट है बिल्कुल नेट की तरह, यानी जाल की तरह आपको दिखाई देगा। सब क्लास गैमोपेटेली के अंदर रखा गया है क्योंकि इनमें जो पेटल्स होते हैं वो फ्यूज रहते हैं। नंबर फोर पॉइंट, सीरीज बाइकार्पिलेटी के अंदर रखा गया है। बाई मीन्स टू, यानी कि दो कार्पल्स प्रेजेंट रहते हैं। और अगर आप लोग देखेंगे इसकी ओवरी तो यूजुअली सुपीरियर होती है, राइट। ऑर्डर पॉलीमोनियल्स के अंदर रखा गया है। ऑर्डर पॉलीमोनियल्स के अंदर अगर आप लोग लीफ देखेंगे तो लीव्स जो होती हैं वो अल्टरनेट होती है, एक्स स्टिपुलेट रहती है। फ्लावर जो होते हैं वो एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं। यानी कि कुछ कैरेक्टर होते हैं जिसके बेस पर हम लोग family Solanaceae को या किसी भी फैमिली को क्लासीफाइड करते हैं। अब हम देखते हैं डिस्ट्रीब्यूशन। ये बेंथम एंड हुकर के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन था जो कि बहुत ज़्यादा ईजी है, इसको आप लोग याद कर सकते हैं। अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, यानी कि इस फैमिली के जो मेंबर्स हैं वो दुनिया में कहाँ कहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट है, कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं, कितने जेनेरा है, कितनी स्पीसीज है। इस फैमिली के अंतर्गत 85 जेनेरा है, 2000 स्पीसीज आती हैं। और इस कुल के जो पौधे होते हैं मुख्यतः ट्रॉपिकल होते हैं, सब ट्रॉपिकल भागों में पाए जाते हैं, परंतु टेम्परेट भागों में भी ये पर्याप्त मात्रा में मिलते हैं। भारतवर्ष में भी इस कुल के जो सदस्य हैं वो सामान्य रूप से पाए जाते हैं।
अगर हम बात करें इनके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स, यहाँ पर आप लोगों को हेडिंग डालना है वेजिटेटिव कैरेक्टर्स। वेजिटेटिव कैरेक्टर्स के अंदर हम लोग फोर पॉइंट मेंशन करते हैं, habit, root, stem and leaf. Habit में आप लोगों को क्या लिखना है, स्कूल के जो पौधे होते हैं वो एनुअल होते हैं, यानी एक वर्षीय, जो अपनी लाइफ साइकिल को एक साल में कंप्लीट करते हैं, एनुअल होते हैं। नंबर सेकंड, बाई एनुअल भी होते हैं, पेरेनियल्स भी होते हैं। पेरेनियल्स मतलब जो अपनी लाइफ साइकिल को कई वर्षों में, यानी बहुवर्षीय जिनको कहा जाता है, कई वर्षों में कंप्लीट करते हैं। हर्ब्स होते हैं, श्रब्स होते हैं और ट्रीज होते हैं, यानी बड़े बड़े पेड़ भी होते हैं। कभी कभी ये क्लाइंबिंग भी हो सकते हैं। रूट की अगर हम बात करें तो टैप रूट सिस्टम पाया जाता है और ब्रांचिंग भी हमें देखने को मिलती है। स्टेम में अगर हम देखें तो हर्बेसियस होता है, सॉफ्ट और ग्रीन स्टेम पाया जाता है, इरेक्ट होता है यानी ऊपर की तरफ उठा हुआ रहता है, ब्रांचिंग उसमें देखने को मिलती है, हेयरी होते हैं यानी कि स्टेम में हेयर्स आपको देखने को मिलेंगे, स्पाइनी होते हैं, कांटेदार होते हैं और सॉलिड होते हैं। कभी कभी जैसे फॉर एग्जांपल पोटैटो में अगर देखेंगे तो अंडरग्राउंड भी होता है स्टेम। लीव्स की अगर हम बात करें तो लीव्स बहुत ही सिंपल होती हैं, एक्स स्टिपुलेट होते हैं यानी कि स्टिप्यूल एब्सेंट होता है, अल्टरनेट होती हैं, अपोजिट होती हैं और एंटायर होती हैं। अल्टरनेट एंड अपोजिट, अपोजिट में जनरली आप लोग देखेंगे जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारे पास बीच में एक स्टेम है, इस स्टेम की जैसे इस तरफ एक लीफ पाई जा रही है तो जस्ट दूसरी तरफ भी इसके अपोजिट में एक लीफ पाई जाती है, यानी एक लीफ के अपोजिट में दूसरी लीफ, इस तरह की फिलोटैक्सी हमें देखने को मिलती है। अब हम देखते हैं student floral character, right. Heading डाल लीजिए फ्लोरल कैरेक्टर्स। अब हम डिस्कस करेंगे family Solanaceae के पुष्पीय लक्षण के बारे में, जिसमें सबसे पहला पॉइंट आता है इनफ्लोरेसेंस। उसके बाद आप लोग फ्लावर्स, फिर कैलिक्स, फिर कोरोला, इसी तरह से आप लोगों को सीक्वेंस वाइज डिफाइन करना है। तो इनफ्लोरेसेंस में जनरली हम लोग देखते हैं इसमें साइमोस टाइप का इनफ्लोरेसेंस पाया जाता है और यह एक्सिलरी साइम, डाइकेजियल साइम होता है, कभी कभी हेलिकोइड टाइप का भी होता है। साइमोस का मतलब समझते हैं, इनफ्लोरेसेंस में जनरली मैंने आपको बताया था रेसिमोस और साइमोस दो तरह के इनफ्लोरेसेंस पाए जाते हैं। अच्छा, इनफ्लोरेसेंस होता क्या है, जैसे आप लोग देखते हैं किसी प्लांट के ऊपर काफ़ी सारे फूल फ्लावर्स पाए जाते हैं, तो उन फूल या फ्लावर्स का जो अरेंजमेंट होता है उसी को हम इनफ्लोरेसेंस बोलते हैं। तो साइमोस का मतलब ये होता है कि मेन एक्सिस जो होती है वो उसकी लिमिटेड ग्रोथ होती है। एक फ्लावर की वजह से उसकी जो मेन एक्सिस की ग्रोथ है वो एक तरीके से टर्मिनेट हो जाती है, राइट। फ्लोरल एक्सिस के अपेक्स पर एक फ्लावर आ जाता है जिसकी वजह से उसकी ग्रोथ टर्मिनेट हो जाती है। तो हम कह सकते हैं कि साइमोस टाइप का जो इन्फ्लोरेसेंस होता है उसकी ग्रोथ लिमिटेड है और रेसिमोस टाइप का जो इन्फ्लोरेसेंस होता है उसकी ग्रोथ कंटिन्यू रहती है, यानी कि उसकी जो ग्रोथ होती है किसी फ्लावर की वजह से टर्मिनेट नहीं होती है, फ्लावर जो होते हैं वो लेटरली प्रोड्यूस होते हैं। तो family Solanaceae के अंदर जो इन्फ्लोरेसेंस पाया जाता है वो साइमोस टाइप का होता है। अगर हम फ्लावर के बारे में डिस्कस करें तो फ्लावर जो होता है इनका पेडिसलेट होता है, यानी पेडिसल प्रेजेंट है, इब्रैक्टिएट होता है, कंप्लीट होता है, यानी कि सभी के सभी जो वॉल्स हैं वो प्रेजेंट है।
एक्टिनोमॉर्फिक होता है सिमेट्री के बेस पर अगर देखा जाए तो कभी-कभी जाइगोमॉर्फिक भी होता है, रेगुलर होता है और हाइपोगाइनस होता है, राइट। तो ये जो आप लोग डायग्राम देख रहे हैं, इस डायग्राम में यहाँ पर दिखाया गया सोलेनम निग्रम, मकोई का ये डायग्राम है। ये जो फ्लोरल डायग्राम आप लोग देख रहे हैं, इसको आप लोग अपनी एग्जाम पेपर की जो रिटर्न कॉपी है उसमें रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये डायग्राम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यही एग्जामिनर चेक करता है। अगर आप लोग इस फैमिली को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो इस family Solanaceae के मेंबर में वैसे तो और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो कि आप लोग इंटरनेट से निकाल सकते हैं। इस बुक में जो एग्जाम्पल दिया गया है, जैसे यहाँ पर सोलेनम निग्रम का दिया गया है, मकोई का, तो ये डायग्राम भी काफ़ी आसान है, इसको आप लोग आसानी से बना सकते हैं। तो आप लोग इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, right. Family Solanaceae exam paper में कई बार पूछी जाती है, तो आप लोग इसको अच्छे से प्रिपेयर करके जाएंगे। चलिए डिस्कस करते हैं कैलिक्स के बारे में। फ्लावर को कवर करने के बाद, यानी फ्लावर को डिफाइन करने के बाद, अब आपको कैलिक्स को डिस्कस करना है। कैलिक्स प्राय जो होते हैं इसमें पांच सेपल्स होते हैं और ये परसिस्टेंट गैमोसेपलस कंडीशन पाई जाती है, यानी कि सेपल्स जो होते हैं आपस में फ्यूज रहते हैं। अगर हम इसमें एस्टिवेशन की बात करें तो वेलवेट और इम्ब्रिगेट टाइप का एस्टिवेशन इसमें देखने को मिलता है। कोरोला की बात करें तो इसमें पेटल्स की संख्या पाँच होती है और ये प्राय जो होते हैं वो गैमोपेटलस कंडीशन पाई जाती है, यानी पेटल्स आपस में फ्यूज हैं, इसीलिए हमने इसको गैमोपेटली के अंदर रखा। फनल शेप में होते हैं, वॉल में यानी चक्राकार होते हैं, ट्यूबुलर होते हैं, राइट, नलिकाकार होते हैं। कोरोला में अगर हम एस्टिवेशन की बात करें तो इसमें ट्विस्टेड वेलवेट और इम्ब्रिकेट टाइप का एस्टिवेशन पाया जाता है। अगर हम यहाँ पर डिस्कस करें एंड्रोशियम के बारे में तो इसमें प्राय पांच पुंकेसर यानी स्टेमेंस पाए जाते हैं और ये पृथक यानी पॉलीएंड्रस कंडीशन पाई जाती है, इपीपेटलस होते हैं यानी कि दललग्न होते हैं और अल्टरनेट टू पेटल होते हैं, राइट। इसमें जो एंथर होते हैं वो डाइथिकस होते हैं और इंट्रोस कंडीशन में पाए जाते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं गायनोशियम के बारे में। ये प्राय बाईकार्पेलरी होता है, इसीलिए सीरीज बाईकार्पेलिटी के अंदर रखा गया है। सिनकार्पस कंडीशन पाई जाती है और इसमें ओवरी जो होती है वो सुपीरियर होती है, बाइलोक्यूलर होती है यानी कि दो लोक्यूल प्रेजेंट रहते हैं। कभी कभी फॉल्स सेप्टम की वजह से हमें इसमें चार लोक्यूल देखने को मिलते हैं, यानी कि टेट्रालोक्यूलर हमें देखने को मिलता है कंडीशन। इसमें जो प्लेजेंटेशन है यानी कि जो बीजांड विन्यास है वो एक्साइल होता है। प्राय बहुत से ओव्यूल फूले हुए यानी स्वलन व पिलेट व प्लेसेंटा पर पाए जाते हैं। कार्पल प्राय जो होते हैं वो पुष्प के तिरछे यानी ओब्लिक होते हैं और स्टाइल की बात करें तो ये सिंपल स्टिग्मा जो होता है वो बाइलोब कैपिटेट होता है। फ्रूट इसमें जो होता है वो जनरली बेरी और कैप्सूल टाइप का होता है और सीड की बात करें तो एंडोस्पर्मिक व माइन्यूट होता है। अब हम डिस्कस करते हैं पॉलिनेशन के बारे में। तो family Solanaceae के मेंबर्स में जो पॉलिनेशन की प्रक्रिया होती है वो इंसेक्ट के द्वारा होती है, यानी कीटों के द्वारा। अब हम डिस्कस करते हैं फ्लोरल फार्मूला, तो देखेंगे इसमें एक्टिनोमॉर्फिक कंडीशन है, बाइसेक्सुअल है। कैलिक्स में अगर हम सेपल्स की संख्या देखें तो पांच होती है, कोरोला में पेटल्स की संख्या पांच होती है, एंड्रोशियम में अगर हम पुंकेसर की संख्या यानी स्टेमन्स की संख्या देखें तो पांच होती है। तो यहाँ तीन की जगह आप लोग पांच लिख सकते हैं, यानी कि आप लोग किस स्पीसीज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अगर आप लोग उसका फ्लोरल फॉर्मूला लिखेंगे तो एग्जैक्ट फ्लोरल फॉर्मूला आपको लिखना होगा, राइट। अब जैसे कि मैंने कहा इपीपेटलस कंडीशन है, इसीलिए यहाँ पर दिखाया गया है इस तरह से आप लोग एरो का कंडीशन इसमें लगा देंगे, यानी इपीपेटलस कंडीशन दल लग्न होता है। गायनोशियम में मैंने कहा था बाई कार्पेलरी होते हैं तो दो कार्पल उसको ब्रैकेट में लिख देंगे।
और ओवरी सुपीरियर होती है इसलिए हमने नीचे की तरफ साइन लिखा है, राइट। ये जो नीचे की तरफ आपको साइन दिखाई दे रहा है ये डिनोट कर रहा है कि ओवरी सुपीरियर है। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में अगर हम डिस्कस करें family Solanaceae की तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में अलग से भी आपसे पूछा जा सकता है। तो कम से कम चार इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के फैमिली के जो नाम है याद होने चाहिए और वो नाम यहाँ पर बोटेनिकल नेम याद होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप लोग पोटैटो लिख दोगे तो एक ही नंबर मिलेगा। अगर आपको कंप्लीट मार्क्स चाहिए तो सोलेनम ट्यूबरोसम इसका बोटेनिकल नेम भी लिखना होगा। इस पौधे के जो भूमिगत तनों से जो मुख्य सब्जी प्राप्त की जाती है इसमें स्टार्च पर्याप्त मात्रा में होता है। नंबर सेकंड पर आता है ब्रिंजल, बैंगन, सोलेनम मेलोगेना। इस पौधे की जो फल है वो उसकी सब्जी आप लोगों ने डेफिनेटली खाई होगी बैंगन की। नंबर थर्ड पर आता है कटेली, सोलेनम जेंथोकार्पस। इस पौधे की जड़ों व पत्तियों से दमा, खांसी व गाठिया रोगों के लिए औषधि बनाई जाती है, यानी मेडिसिनल प्रॉपर्टी के भी यहाँ पर हमें प्लांट मिल गए हैं। उसके बाद मकोय, ब्लैक नाइट शेड, सोलेनम निग्रम। इस पौधे के जो फल है वो ज्वर यानी कि अगर बुखार हो, दस्त हो या हमारी आंखों में किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम आ जाता है, नेत्र रोगों में, पेचिश आदि में उपयोग किए जाते हैं। तो ये दोनों है मेडिसिनल वैल्यू के प्लांट। टोमेटो आपने खाया होगा, टमाटर। इस पौधे की फल जो है विटामिन युक्त खाने योग्य होते हैं। इसके बाद मिर्च है, तंबाकू है, धतूरा है और रात की रानी, यानी कि आपको चार याद रखने हैं। चार कम से कम इस फैमिली के चार बोटेनिकल नेम आप लोग याद कर लीजिए, जिसमें से दो आप लोग, ये जो दो आपको दिखाए गए हैं, एक तो कटेली और एक मकोई, ये दोनों के दोनों मेडिसिनल वैल्यू के हैं, इसको याद कर लो। और एक पोटैटो, एक ब्रिंजल हो जाएगा या टोमेटो का याद कर लो। यानी कि आपको चार इकोनॉमिक वैल्यू के प्लांट याद रखने होंगे। सो फाइनली स्टूडेंट, इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।